हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है ये किस तरह से कंप्लीट स्क्वायरिश शेप बना रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफी अच्छी थिकनेस में इनकी फिंगर्स नजर आ रही हैं। आप यहां से देख सकते हैं बेस फैलेंजेस यहां पर फिंगर्स के काफी थिक नजर आ रहे हैं जो इंडिकेट करते हैं काफी अच्छी एनर्जी और स्टेमिना को। उसी के साथ साथ आपको इस तरह की काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मिलनसार नेचर का होगा, काफी तहजीब वाला होगा और दूसरों के साथ बहुत अच्छे से पेश आने वाला होता है। और फिंगर्स में बिल्कुल भी गैप्स नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स बिल्कुल आपस में सटी हुई हैं, जो कि पॉजिटिव चिन्ह रहता है धनवान होने का। ऐसे नेटिव बहुत ज्यादा कंट्रोल रखते हैं अपने धन के ऊपर, जिनकी फिंगर्स में गैप ना हो, और धन को बहुत सोच समझ कर खर्च करते हैं। इस वजह से काफी अच्छा धन अकेमुलेट कर पाने में कामयाब रहते हैं। बात करते हैं फिंगर्स की लंबाई की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो फिंगर्स हैं लेंथ में काफी अच्छी नजर आ रही हैं और इनकी सूर्य फिंगर और बृहस्पति फिंगर दोनों की लंबाई, यह सूर्य फिंगर है और यह बृहस्पति फिंगर है, दोनों की लंबाई लगभग एक समान नजर आ रही है। थोड़ा सा झुकाव फिंगर्स का शनि फिंगर की तरफ होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना लाइफ में रह सकती है, लेकिन यहाँ पर काफी अच्छी क्रिएटिविटी इनके भीतर रहेगी क्योंकि सूर्य फिंगर लेंथ में अच्छी है और काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज यहाँ पर गुरु फिंगर की अच्छी लंबाई होने की वजह से और काफी स्ट्रांग और थिक फिंगर होने की वजह से इनके भीतर रहने वाली हैं। सूर्य फिंगर अगर अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव थोड़ा सा रिस्क टेकर भी होता है। जब यह फिंगर अच्छी लंबाई में होती है तो एडवेंचरस टाइप की पर्सनैलिटी व्यक्ति की रह सकती है, रिस्क टेकिंग टाइप की कैपेसिटी व्यक्ति की ज्यादा रहती है। इवन कई बार अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर भी इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, ऐसी जगह पर भी अपना धन इन्वेस्ट करने की रुचि इनकी हो सकती है।
और अगर देखा जाए इनकी शनि फिंगर को, बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर, काफी अच्छी थिकनेस में, शनि माउंट थोड़ा सा दबता हुआ, नेटिव को हार्ड वर्किंग बनाती हैं ये सभी चीजें, और ऐसे व्यक्ति काफी मेहनती होते हैं, रूटीन लाइफ को फॉलो करने वाले होते हैं। और जो इनकी बृहस्पति फिंगर है स्ट्रांग है, जिस वजह से नॉलेज इनकी काफी अच्छी रहेगी और फैमिली की तरफ से काफी अच्छा सुख व्यक्ति को मिलता है जब यह फिंगर और माउंट अच्छे हों। अगर हम बात करें मरकरी फिंगर की, मरकरी फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है, थोड़ी सी लो सेट जरूर है और सूर्य माउंट के टॉप फैलेंज तक नहीं पहुँच पा रही, थोड़ी सी शाई नेचर और इंट्रोवर्ट नेचर रहेगी, लेकिन काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और काफी अच्छी विजडम ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी मरकरी फिंगर की लंबाई अच्छी हो। चलिए आगे बढ़ते हुए चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट और इनका शनि माउंट हाई सेट है, लेकिन थोड़ा सा अंदर की तरफ दबते हुए, जबकि इनका जो मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट और इवन इनका बृहस्पति माउंट भी हल्का सा लो सेट, परंतु ये दोनों माउंट्स ऊपर की तरफ उठे हुए हैं जो इन्हें पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ से यह माउंट हल्का सा लो सेट हो रहा है, जिस वजह से थोड़ा शर्मीला स्वभाव और हेजिटेशन वाली नेचर होगी, लेकिन यह माउंट उभरा हुआ है। और एक लंबी मरकरी रेखा यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो एक लंबी लाइन है यह मरकरी लाइन कहलाती है, और यहाँ पर भी जो खड़ी रेखाएँ हैं यह भी मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएँ अगर हों तो नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी स्ट्रांग होता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के जरिए भी धन कमा सकते हैं और वैसे भी यहाँ पर व्यक्ति की प्रोज एंड कॉन्स चेक करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है जब इस तरह की मरकरी रेखाएँ हाथ में हो। और ऐसे व्यक्ति बिजनेस माइंडेड होते हैं और इवन अगर जॉब में भी हो तो भी काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स, कैलकुलेशंस, ये सभी चीजें ऐसे नेटिव की स्ट्रांग हो जाती हैं। मरकरी माउंट थोड़ा सा लो सेट होना, कई बार ऐसे नेटिव अपने विचारों को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। जब यह माउंट लो सेट होता है तो ऐसे नेटिव के पास सही समय में सही शब्द नहीं ऐसे नेटिव को मिल पाते कई बार अपनी आपको एक्सप्रेस करने में। अदरवाइज यहाँ पर कोई भी कमी मुझे इनके मरकरी माउंट के जरिए नजर नहीं आ रही। बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो आप देख सकते हैं सूर्य माउंट के ऊपर एक खड़ी लाइन मौजूद है जो इनकी क्रिएटिविटी को इंडिकेट करती है, और इवन यहाँ से भी एक हल्की सूर्य रेखा ऊपर की तरफ, बेशक यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा है यह हमें हार्ट लाइन के ऊपर ही नजर आ रही है, यह हार्ट लाइन रहती है, इसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नजर आ रही है जो इंडिकेट करती है कि ऐसे नेटिव को लेटर एज में चलकर 58 के आसपास की एज के बाद काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में मिल जाती है। और यहाँ पर एक हल्की रेखा का होना दर्शाता है कि पहले भी यानी कि थर्टीज की लगभग 36 की एज के बाद भी ऐसे नेटिव का अच्छा सोशल सर्कल रहेगा, लेकिन ज्यादा बेनिफिट इन्हें सूर्य रेखा का लेटर एज में चलकर ही मिल पाएगा। सूर्य माउंट का वीक होना दर्शाता है, सूर्य माउंट यहाँ पर आप देखते हो हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो यह इंडिकेट करता है कि ऐसे नेटिव को ज्यादा यश यंग एज में नहीं मिल पाता, लेटर एज तक इन्हें वेट करनी पड़ेगी। सूर्य माउंट के ऊपर ऐसी रेखा का होना काफी अच्छे लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति आगे की एज में चलकर पॉलिटिक्स के जरिए भी फेम पा सकते हैं। आगे देखते हैं इनके शनि माउंट को। शनि माउंट का यह एरिया रहता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि माउंट अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से लाइफ में अप्स एंड डाउन्स और संघर्ष ज्यादा रहता है। ऐसे व्यक्ति को काफी मेहनत करनी पड़ती है। और शनि रेखा की अगर हम बात करें तो शनि रेखा काफी अच्छी नजर आ रही है इनके हाथ में। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग शनि रेखा जो लगभग इस एरिया से निकल रही है और इवन इससे पहले भी शनि रेखा की एग्जिस्टेंस है। यहाँ पर शनि रेखा 36 के आसपास की एज में चलकर एक शिफ्ट को इंडिकेट कर रही है, तो लगभग 36 के आसपास की एज में ऐसे नेटिव की लाइफ में चेंजेस जरूर आते हैं, करियर में चेंजेस आने की संभावना रहती है। और अगर आगे की रेखा स्ट्रांग हो तो ऐसा व्यक्ति धीरे-धीरे कर कर काफी अच्छी तरक्की भी पा लेता है। तो यहाँ पर इनकी शनि रेखा काफी स्ट्रांग हो रही है। बेशक कुछ अप्स एंड डाउन्स को भी इंडिकेट करती हैं इस तरह की स्ट्रेस लाइंस, जो रेखाएं इस रेखा को टच करती हैं या अगर यह रेखा कटी फटी हो तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो जाता है। तो यहाँ पर कुछ हल्का स्ट्रेस भी रह सकता है, अनसेटिस्फैक्शन अपने करियर में रह सकती है, लेकिन काफी अच्छा करियर यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। और अगर यह रेखा कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुंचती है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह की रेखा रहती है, तो ऐसे नेटिव ओल्ड एज में भी अर्निंग्स करते रहते हैं, जो इनकी इनकम रहती है वो ओल्ड एज में भी बरकरार रहती है। और दूसरी चीज आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी हद तक इनके हाथ में मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है। यह जो रेखा है जो इनकी लाइफ लाइन से निकलकर इनकी माइंड लाइन तक पहुंच रही है, यह और दूसरी यह रेखा माइंड लाइन और तीसरी यह रेखा यहाँ से थोड़ी सी वीक होती हुई, लेकिन लगभग यहाँ पर एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल को यह क्रिएट करती हुई, इस तरह की जब त्रिकोण यहाँ पर बनती है तो ऐसे नेटिव धन के मामले में लकी होते हैं और अपनी लाइफ में काफी अच्छा धन अक्यूमुलेट करने में कामयाब रहते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इनका जो माउंट ऑफ जुपिटर है यानी कि बृहस्पति माउंट, यह उभरा हुआ है। तो ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं। और यहाँ पर दो से तीन ऐसी खड़ी रेखाएं आपको नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं को Progress Lines कहा जाता है। लाइफ लाइन पर जितनी ज्यादा ऐसी अपवर्ड जाने वाली रेखाएं मौजूद हों उतनी तरक्की व्यक्ति की लाइफ में रहती है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी अच्छी Progress Lines, और इवन इनकी लाइफ लाइन से आगे यहाँ पर मिडिल एज में चलकर भी कुछ रेखाएं ऊपर की तरफ चलती हुई नजर आ रही हैं। तो यह इंडिकेट करती हैं फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स को। ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पा लेते हैं जिनकी लाइफ, लाइफ लाइन के ऊपर या माइंड लाइन से उठकर ऊपर की तरफ बृहस्पति माउंट की तरफ रेखाएं जा रही हों। तो यहाँ पर बृहस्पति माउंट इन्हें पॉजिटिव रिजल्ट्स देने वाले हैं।
और अगर हम इनकी हार्ट लाइन की बात करें तो आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन कुछ इस तरह से एक कर्व में नजर आ रही और एक ब्रांच यहाँ से ऐसे निकलकर एक विष्णु सिंबल क्रिएट करती हुई। इस तरह का चिन्ह जिनकी हथेली पर बनता है ऐसे व्यक्ति भाग्यशाली रहते हैं। अगर ऐसे नेटिव ईमानदारी के रास्ते पर चलकर धन कमाते रहें तो लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस मिलती है। लेकिन अगर कभी भी लाइफ में अनफेयर मीन्स का यूज करें या किसी भी गलत तरीके से धन एक्युमुलेट करने की कोशिश करें तब लाइफ में अड़चनों का सामना भी ऐसे नेटिव को करना पड़ता है जिनके हाथ पर इस तरह का we symbol बनता हो। और साथ ही साथ कुछ डाउनवर्ड चलने वाली रेखाएं इनकी हार्ट लाइन से नीचे की तरफ चलती हुई, इस तरह की रेखाओं को इमोशनल सेटबैक्स की लाइंस कहा जाता है। जब इस तरह की ब्रांचेस नीचे की तरफ चलती हैं तो ऐसे व्यक्ति को लाइफ में इमोशनल सेटबैक्स का सामना भी करना पड़ सकता है। ओवरऑल यहाँ पर इनकी जो हार्ट लाइन है ज्यादा प्रभावित करती हुई नजर नहीं आ रही, क्योंकि हार्ट लाइन स्ट्रांग है, बहुत ज्यादा नेगेटिविटी इनकी हार्ट लाइन में नहीं है। एक डीप कट रेखा है और यहाँ पर थोड़ी सी शैलो होती हुई रेखा जो इंडिकेट करती है कि ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम या माइनर इश्यूज इनको रह सकते हैं। यहाँ पर कोई भी मेजर प्रॉब्लम होती हुई नजर नहीं आ रही। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड लाइन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से अगर देखा जाए तो यह माइंड लाइन इनके बृहस्पति माउंट से ही शुरू होती हुई। ऐसे व्यक्ति काफी एम्बिशियस होते हैं जिनकी माइंड की लाइन इस तरह से एक ब्रांच से शुरू होकर लाइफ लाइन से जुड़ती हुई आगे की तरफ बढ़े। और यहाँ पर एक खास बात है, इस रेखा का नीचे की तरफ झुकना, यहाँ पर आकर आप देख सकते हैं यह रेखा इनकी चंद्र माउंट की तरफ झुकती हुई, जिस वजह से ओवर थिंकिंग रह सकती है, ओवर इमेजिनेशन रहने की संभावना रहेगी। तो अगर ऐसे नेटिव कुछ आर्टिस्टिक काम करें, कुछ राइटिंग का काम, कुछ किसी अपनी हॉबी को कंप्लीट करें और अपनी जो ओवर थिंकिंग है, जो इनकी इमेजिनेशन है उनको चैनलाइज करें तो लाइफ बेहतर रहती है। अदरवाइज थोड़ी एंग्जाइटी होने की, थोड़ा सा तनाव होने की संभावना रहती है इस तरह की रेखा की वजह से। नॉर्मली लंबी माइंड लाइन का होना शार्प माइंड को इंडिकेट करता है, मेमोरी इनकी काफी शार्प रहने वाली है। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी हद तक बाहर की तरफ निकलती हुई और अंत में एक वी सिंबल, एक फिश जैसा सिंबल क्रिएट करती हुई यहाँ से इनकी लाइफ लाइन को आप देख सकते हैं इस तरह की अंत में आकर एक जो शेप बन रही है, इस तरह की शेप अगर केतु माउंट के ऊपर बनती है तो यह दर्शाती है कि ऐसे नेटिव को अपनी बर्थ प्लेस से, अपनी नेटिव प्लेस से दूर रहना पड़ सकता है। विदेश जाने के चांसेस भी बनते हैं। ऐसा व्यक्ति फॉरेन जाकर बस सकता है, काफी लंबा समय स्टे कर सकता है। और इवन केतु माउंट के ऊपर ऐसा चिन्ह व्यक्ति को सडन वेल्थ गेन्स भी देता है, अचानक धन लाभ लाइफ में होने की संभावना रहती है। इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलने की संभावना को भी यह प्रबल करता है चिन्ह। और आप देख सकते हैं लाइफ लाइन की लंबाई काफी है, एक लंबी लाइफ लाइन होने की वजह से 80 प्लस की एज यहाँ पर रहने की संभावना रहेगी।
आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लंबी मंगल रेखा यहाँ पर मौजूद है। इस तरह की लाइफलाइन के साथ सपोर्टिव लाइन अगर चलती है तो ऐसे व्यक्ति की हेल्थ अच्छी रहती है, एनर्जेटिक पर्सनैलिटी रहती है और ऐसे व्यक्ति प्रॉपर्टी के मामले में भी लकी रहते हैं, अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में सक्षम रहते हैं। अब बात करते हैं इनके वीनस माउंट की। आप देख सकते हैं वीनस माउंट काफी उठा हुआ, तो इस तरह का माउंट अगर हाथ में मौजूद हो तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा खर्चीले स्वभाव का भी हो सकता है। खासतौर पर लग्जरी चीजों के ऊपर खर्च करने की आदत हो सकती है। अदरवाइज जो चिन्ह इनके हाथ में है इन्हें इकोनॉमिक बनाएंगे, लेकिन वीनस का उभरा हुआ होना कई बार व्यक्ति को कपड़ों के ऊपर, लग्जरी चीजों के ऊपर खर्च करवाता है, तो इस तरह की संभावनाएं रहेंगी। कामुकता थोड़ी सी अधिक रह सकती है। ओवरऑल वीनस अच्छा होने की वजह से लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएं इनके रहने की संभावना रहेगी। और आप देख सकते हैं मून माउंट को यहाँ पर एरिया कम मिल पा रहा है, मून की तरफ यह रेखा बढ़ रही है। मून का साइज में शॉर्ट होना, मून माउंट का वीक होना इंडिकेट करता है कि थोड़ा तनाव नेटिव को रहने की संभावना रहेगी। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।